माइक्रोसॉफ्ट EXCEL सीरीज़ में आज हम फार्मूला टैब के अंतर्गत date एंड टाइम फंक्शन के साथ काम करना देखते हैं। फार्मूला टैब में हमें date एंड टाइम टूल्स दिख रहा है, जिसके अंदर हमें डिफरेंट फंक्शन मिल रहे हैं। आइए हम इन डिफरेंट फंक्शन के साथ काम करना देखते हैं। Date एंड टाइम फंक्शन के बारे में कहा गया है कि वैसे फंक्शन जो हमें date और टाइम के साथ काम करने में मदद करते हैं। सो आइए date एंड टाइम फंक्शन के अंतर्गत सबसे पहला फंक्शन हमें दिख रहा है date. सपोज हमारे पास एक टेबल है जहाँ पे नंबर कुछ इस फॉर्म में दिए हुए हैं और इसे एक date का फॉर्म तैयार करना है, तो हम इसके लिए date फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आते हैं, date फंक्शन पे क्लिक करते हैं, ईयर फील्ड के वैल्यू को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे मंथ, फिर यहाँ पे डे पे क्लिक करते हैं, ओके करते ही हमें एक प्रॉपर date फॉर्मेट टेक्स्ट अपीयर हो जाता है। तो इस फंक्शन की मदद से हम एक date का फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं। अगला है हमारा datevalue. datevalue की मदद से हम किसी भी date को एक नंबर फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। नंबर फॉर्मेट का मतलब हुआ माइक्रोसॉफ्ट EXCEL date को 1 जनवरी 1900 से लेकर 31 दिसंबर 9999 ईयर तक को रिकॉग्नाइज करता है। तो अगर हमारा ईयर 1 जनवरी 2020 होता है तो वन वन नाइनटीन हंड्रेड से 1 जनवरी 2020 के बीच का जितने भी नंबर ऑफ डेज होते हैं वही एक सीरियल नंबर के फॉर्म में हमें शो करता है। सपोज राकेश है जिसकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग हमारा 1 जनवरी 2020 है, इसकी datevalue हम लोग फाइंड करने जाएं तो आपको दिखेगा 43,831। ये आपको नंबर ऑफ डेज को भी रिप्रेजेंट करता है 1 जनवरी 1900 से लेके 1 जनवरी 2020 के बीच का। तो ये हमारा datevalue फंक्शन है। आप इस फंक्शन को यहाँ से date एंड टाइम पे आते हैं, date एंड वैल्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ से हम date टेक्स्ट को सेलेक्ट करके ओके करते हैं, हमें वो datevalue मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास डे है येस। किसी भी date से अगर हमें कोई डे फाइंड करना हो तो यहाँ से हम फाइंड कर सकते हैं। DATE TIME फंक्शन के पास आते हैं, यहाँ से हम डे सेलेक्ट करते हैं, हम अपना date सेलेक्ट करके ओके करते हैं, आपको वहाँ से मंथ फाइंड हो जाएगा। ये जो date है ट्वेल्व फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी, यहाँ पे हमारा डे है जो 12, वो डे आपको यहाँ दिख जाएगा। डेज डेज फंक्शन के बारे में कहा गया है कि this function returns the number of days between two dates. अब हमारे पास दो अलग अलग date हैं। सपोज हमने किसी वर्क का स्टार्ट date रखा है वन फोर टू थाउजेंड नाइनटीन, इसकी एंडिंग date है thirty first five two thousand nineteen. हमें total number of days count करना है, तो इसके लिए हम आते हैं date एंड टाइम, यहाँ से डेज पे क्लिक करते हैं। एंड डे, यस, ये है आपका स्टार्ट डे, ये है, फिर ओके करते हैं। ये आपको टोटल नंबर ऑफ डेज बताएगा। उसी तरह से अगर नंबर ऑफ डेज को हमें 360 डेज के फॉर्म में करना हो, 360 डेज का मतलब कि ईयर 365 या 366 का होता है, लेकिन अगर हम हर मंथ को 30 डेज का ही मान लें तो टोटल 360 डेज का ईयर को अगर काउंट करें उस फॉर्म में, तो यहाँ से हम फिर date एंड टाइम पे आते हैं और डेज 360 पे क्लिक करते हैं। यहाँ से हमारा स्टार्ट डे, एंड डे, फिर यहाँ ओके करते हैं। तो ये हमें total days six three sixty days in a year वाले फॉर्मेट में काउंट करके दिखाता है। उसके बाद आपका ई date आता है, जिसकी मदद से हम किसी भी चीज़ का एक मैच्योरिटी date फाइंड कर सकते हैं। सपोज हमारे पास एक इंश्योरेंस है जिसकी मैच्योरिटी 16 मंथ बाद होती है। अभी हमारा फर्स्ट अप्रैल 2020 है, तो यहाँ से हम ई date की मदद से उसकी एंडिंग date फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम date एंड टाइम में आते हैं, ई date पे क्लिक करते हैं, start dates, number of months select करते हैं, यहाँ से ओके करते हैं। आपको यहाँ पे मैच्योरिटी date दिखेगा। अब आप यहाँ पे कहेंगे कि ये तो date दिख नहीं रहा है, तो ये आपका सीरियल नंबर फॉर्म में आएगा, जो आपको हमने बताया था कि Excel फर्स्ट जनवरी 1900 से बाकी सारे date को उस नंबर में रिकॉग्नाइज करता है। तो आइए इसके टाइप को चेंज कर देते हैं। यहाँ से आते हैं होम पे और यहाँ से हम उसके टाइप को date में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये आपका मैच्योरिटी date हो गया। उसी तरह से नेक्स्ट फंक्शन की है आपका ई ओ मंथ। ये फंक्शन आपका end of the month return करता है। सपोज हमारा एक date है फर्स्ट फरवरी 2020 और हम उसकी एक बाद एक एंड ऑफ मंथ फाइंड करना चाहते हैं कि इस date के फोर मंथ के बाद का एंडिंग date क्या होगा या फाइव मंथ के बाद एंडिंग date क्या होगा। तो यहाँ से हम date एंड टाइम में आते हैं, ईओ मंथ पे क्लिक करते हैं। स्टार्ट date आपका ये है। सपोज हम इसके सिक्स मंथ लेटर देखना चाहते हैं, ओके करते हैं, तो आपका छः महीने बाद ये आठवां महीना होगा जिसका एंड ऑफ मंथ होगा thirty first eight two thousand twenty.
अगला फंक्शन है आपका आवर्स फंक्शन, जिस फंक्शन की मदद से हम एक टाइम नंबर फॉर्मेट से आवर को फाइंड कर सकते हैं या पिक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख लें, हम डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं किसी भी फंक्शन को आवर, और यहाँ से आर्गूमेंट पास करते हैं और आपको उस टाइम से आवर शो हो जाता है। उसी तरह से हमें अगर किसी भी date का वीक नंबर फाइंड करना हो कि उस date को उस ईयर में वो कौन सा वीक नंबर है, तो हम I S O week N U M function use कर सकते हैं। आइए हम देखते हैं। यहाँ से हमने date एंड टाइम पे कहते हैं, यहाँ से वीक नंबर के लिए क्लिक करते हैं, कोई भी date लेते हैं और ओके करते हैं। ये हमें शो करता है कि 2 फरवरी 2020 जो है उस ईयर में ये आपका फाइव फिफ्थ वीक होगा। उसी तरह से एक टाइम से अगर हमें मिनट रिटर्न करना हो तो यहाँ से हम इक्वल टू मिनट फंक्शन को डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, टाइम को सेलेक्ट करते हैं, एंटर दबाते हैं, हमें मिनट यहाँ पे शो कर लेते हैं। Month function, yes, month function को भी हम इक्वल्स टू किसी भी date से हमें मंथ काउंट करना हो या फाइंड करना हो तो हम यहाँ से मंथ को पिक कर सकते हैं। Net work work days, yes, इस फंक्शन के द्वारा हम नेट वर्किंग डेज को फाइंड कर सकते हैं किसी भी एक वर्क का। सपोज हमारा एक वर्क सेकेंड ऑफ जनवरी से स्टार्ट होता है, सेकेंड ऑफ अप्रैल को एंड होता है, जिसमें हमने कुछ हॉलीडेज ले रखे हैं fifteenth, twenty six and two four. उसके बाद आपका जो एक जनरल हॉलीडेज होता है सैटरडे संडे, वो भी आपका काउंट होता है। तो इसको हम कैलकुलेट करते हैं, date एंड टाइम पे आते हैं, यहाँ से नेट वर्क डेज लेते हैं, स्टार्ट डेज आपका ये हो गया, एंड डे आपका सेकेंड, और हॉलीडेज जो हमने एक्स्ट्रा ऐड किया है ये हॉलीडेज लेके ओके करते हैं। तो ये आपका टोटल 64 डेज हो जाता है। अगर हमने यहाँ पे हॉलीडेज को अगर हटा देते हैं तो ये डेज बढ़ जाते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे कि हमने इस हॉलीडे को हटाया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन इस हॉलीडेज़ को जैसे ही हमने हटाया तो ये फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पे इस हॉलीडेज़ को हटाने के बाद फ़र्क इसलिए नहीं पड़ा क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट सैटरडे या संडे होगा, और हमने यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है कि जो आपका हॉलीडेज़ है उसको छोड़ के ही ये काउंट करेगा। तो ये ध्यान रखना होगा कि आपका जो हॉलीडेज़ है, जो ऑलरेडी हॉलीडेज़ है defined, Saturday Sunday by default defined holiday है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने हिसाब से हॉलीडे स्पेसिफाई करें तो फिर अगला फंक्शन है हमारा net work days dot I N T L function. इस फंक्शन की मदद से आप नेट वर्किंग डेज को एक अलग तरीके से कस्टम हॉलीडेज स्पेसिफाई करके कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए यहाँ देखते हैं, यहाँ पे हमारा date एंड टाइम पे आते हैं, नेट वर्क डेज यहाँ से आ गया, स्टार्ट date आपका ये है, एंड date हमने ये स्पेसिफाई कर लिया। वीकेंड ये आपको सेलेक्ट करना होगा, नंबर फॉर्मेट्स दे रखा है, इसके डिटेल्स हम लोग देखते हैं वहाँ पे। वीकेंड सपोज वन मतलब है सैटरडे और संडे आपका छुट्टी रहेगा। हॉलीडेज़ एक्स्ट्रा भी आपने हॉलीडेज़ ले रखा है, ये ऐड कर लेते हैं, ओके करते हैं। ये आपका एज यूजुअल दिख रहा है जो ऊपर में था। अब यहाँ पे आते हैं, हमने वन लिया है क्योंकि ये सैटरडे संडे डिफ़ॉल्ट था। यहाँ से इसको हटाते हैं, आपके पास एक लिस्ट ओपन हो रहा है। अगर आप हॉलीडेज़ को संडे मंडे में करें, मंडे ट्यूसडे करें, थर्सडे फ्राइडे को करें, या केवल संडे को हॉलीडे करें। जैसे ही हमने संडे के लिए 11, यहाँ पे 11 सेलेक्ट करते हैं, आप देखिएगा आपका नेट वर्किंग डेज इंक्रीज हो जाता है और इस तरह से आपका नेट वर्किंग डेज इंक्रीज हो गया। सो यहाँ हमने देखा है कि नेट वर्क डेज फंक्शन और net work days dot I N T L function में थोड़ा सा डिफरेंस है। और डिफरेंस ये है कि ये कस्टम हॉलीडेज स्पेसिफाई करने की फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करता है, where dot I N T L जो है वो हमें कस्टम हॉलीडेज स्पेसिफाई करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। आइए हम now की बात करें। यस, now function Excel का एक फंक्शन है जिसमें हम डायरेक्टली करेंट टाइम और date को स्पेसिफाई कर सकते हैं किसी भी सेल में। इक्वल टू now आप देख सकते हैं करेंट टाइम और date स्पेसिफाई हो गया। अगला है आपका सेकेंड। यस, सेकेंड फंक्शन की मदद से हम किसी भी टाइम से सेकेंड वैल्यू को पिक कर सकते हैं। हम डायरेक्ट यहाँ पे फंक्शन को कॉल करते हैं, आर्गुमेंट पास करते हैं और यहाँ से आपकी सेकेंड की वैल्यू जैसे आप देख सकते हैं टाइम में 12 hours 44 minute 48 second, so second यहाँ आप दिख रहा है। ये हमारा सेकेंड फंक्शन हुआ। अगला है time function. Yes, this function is use to convert numbers in a time format. Yes, suppose we have three different numbers here like 12, 20 and 30. Now we can just convert them in a time. Time, yes, we have to select hour, comma, minute, comma and second. उसके बाद हम इसे क्लोज करेंगे, हमें एक प्रॉपर टाइम शो करेगा। timevalue ये आपको EXCEL के नंबर फॉर्मेट में टाइम को चेंज कर देता है। जैसे सपोज हमने ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव एम लिखा है, इसको एक timevalue क्या होगा, अगर हम इसे तो सेलेक्ट करके एंटर करते हैं, इक्वल्स टू timevalue यहाँ पे हमने ब्रैकेट दे रखा है, टाइम है आपका twelve twenty five A M, yes, close किया, एंटर दबाया, तो ये आपका timevalue हो गया जिसे EXCEL रिप्रेजेंट करेगा। तो अगला फंक्शन है today, जिस फंक्शन की मदद से हम करंट date को किसी भी सेल में स्पेसिफाई कर सकते हैं। हमने now function use किया था, now function की मदद से हम करंट date और टाइम दोनों स्पेसिफाई कर सकते थे, लेकिन अगर हमें करंट date स्पेसिफाई करना है सो इक्वल्स टू today लिखना है, it will show you the current date. Now week day, yes, ये हमारा किसी भी date का एक वीक डे रिप्रेजेंट करता है, इक्वल्स टू वीक डे, ये आपका date हो गया। एंड now आपको स्पेसिफाई करना होगा कि उस ईयर का स्टार्टिंग वीक डे क्या है। सपोज हम संडे से अगर स्टार्ट करते हैं तो ये आपको बताएगा कि ट्वेंटी तो आपका फोर्थ वीक डे होगा, मतलब फर्स्ट संडे है तो आपका Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, yes Thursday. उसी तरह से week number, yes, week N U M function का इस्तेमाल हम लोग किसी भी date से वीक नंबर को रिटर्न करने में करते हैं। जैसे आइए यहाँ पे हमारा date है twenty fifth two thousand twenty one, यहाँ से हम पता करें कि how many week number it has been till that date. So simply week number लिखेंगे और इस आर्गूमेंट को पास कर देंगे। अभी हमने 21 वीक्स को पास करके 25 2020 पे पहुँचे। अगला फंक्शन है हमारा workday. यस, ये फंक्शन हमें एक particular number of working days के बाद का date शो करता है। जैसे मान लीजिए हमने एक काम को ट्वेंटी फिफ्थ टू थाउजेंड ट्वेंटी को स्टार्ट करना, यहाँ पे हमने उसे 145 दिन में कंप्लीट करना है, जिसके बीच में यही हमारे हॉलीडेज़ हैं। तो ये किस date को हमारा काम कंप्लीट होता है इसे हमें फाइंड करना हो तो यहाँ से हम सिंपली workday फंक्शन को कॉल करेंगे। workday पे आते हैं, स्टार्ट date हमारा है twenty fifth two thousand twenty one and now days to complete one forty five days. यहाँ पे हमने ओके किया, आपको टोटल यहाँ पे वही कब का EXCEL नंबर फॉर्मेट में आ रहा है, इसे हमें date में कन्वर्ट करना होगा। यहाँ पे आप एक चीज़ और देख सकते हैं, अगर हम यहाँ पे हॉलीडेज़ की बात करें तो यहाँ से हमारे 3 हॉलीडेज़ भी हैं, इसको भी हमें इसमें ऐड करना है।
फिर एंटर दबाना। यहाँ पे आते हैं, फिर इसके फॉर्मेट्स को चेंज करते हैं, होम में आते हैं, यहाँ से हम date टाइप लेते हैं। जैसे ही हम date टाइप फॉर्मेट लेंगे, हमारा work tenth twelfth two thousand twenty one को कंप्लीट होता है। एक बार फिर से देख लेते हैं हम। यहाँ से हमने फार्मूला टैब में आए थे, date एंड टाइम फंक्शन पे आए थे, यहाँ से workday को सेलेक्ट किया, स्टार्ट डे हमारा ये है, number of days to complete is 145, now holidays, yes we have pass 3 holidays here, select करना है और ओके करना है। हमारे सामने वो date फॉर्मेट चला आएगा। यहाँ भी आपके workday dot I N T L में थोड़ा सा कस्टम पैरामीटर्स ऐड करने की फैसिलिटी मिलती है, जहाँ पे आप हॉलीडेज को भी स्पेसिफाई कर सकते हैं, कस्टम हॉलीडेज भी स्पेसिफाई। या तो आपने एक date, एक सेट ऑफ हॉलीडेज जो कि आप ले रहे हैं, और उसके बाद जो रेगुलर हॉलीडेज होते हैं उसको भी आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने नेट workday के साथ काम किया था। आइए इस फंक्शन को यूज़ करते हैं, equals to work day dot I N T L S, bracket close किया, ये आपका है start date, number of days to complete, उसके बाद फिर आपका वीक, यस आप वीकेंड में भी छुट्टी जो हॉलीडेज होगा, यस केवल संडे, उसके लिए हमें 11 आर्गूमेंट देना होगा, कॉमा वीकेंड हॉलीडेज के बाद कुछ एक्स्ट्रा हॉलीडेज, यस ये 3 हॉलीडेज हैं, फिर क्लोज करना होगा, फिर एंटर दबाते हैं। यस आपका यहाँ भी फॉर्मेट वही आ रहा है, कोई नहीं, यहाँ से आप फॉर्मेट पेंटर ले लें और इसी पेंटर के द्वारा इसे सेलेक्ट कर लें, तो आपका यहाँ पे eighth eleven two thousand twenty one को आपका वर्क कंप्लीट हो रहा है। यहाँ पे आपका work day complete tenth twelfth two thousand twenty one को हो रहा था। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं यहाँ पे हमने कस्टम हॉलीडेज़ में एक दिन का रखा, ये बाय डिफ़ॉल्ट 2 डेज़ का हॉलीडेज़ लेता है, इसीलिए date आपका एक्सटेंड कर रहा है। सो ये हुआ आपका workday function. workday के आगे बढ़ते हैं year. Yes, this function returns the year from a specific date. यहाँ से इक्वल्स टू ईयर फंक्शन को कॉल करते हैं, यहाँ से हम date आर्गूमेंट को पास करते हैं। आपको यहाँ पे date से ईयर को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पे आप आपका ईयर फ्रैक्स, यस इस फंक्शन के नाम से ही समझ में आ रहा है कि एक ऐसा फंक्शन है जो कि आपके दो अलग-अलग date के नंबर ऑफ डेज का फ्रैक्शन रिप्रेजेंट करता है। आइए इसे कॉल करते हैं year for A C and Start date and end date दोनों पास करते हैं। अब ये फ्रैक्शन का बेसिस क्या होगा, जैसे अगर आप थ्री डिवाइडेड थ्री सिक्सटी का या एक्चुअल डिवाइडेड एक्चुअल या थ्री सिक्सटी फाइव का होगा, तो आप अगर 365 का लेना चाहें तो 3, अगर 360 मतलब 30 डेज़ का पर मंथ के हिसाब से लेना चाहें तो बाय डिफ़ॉल्ट वो वही लेगा, जीरो दें या बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ दें। इस तरह से आपका एक फ्रैक्शन वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा। सो माइक्रोसॉफ्ट EXCEL के फार्मूला लाइब्रेरी के अंतर्गत आने वाले जितने भी आपके date एंड टाइम फंक्शन हैं, उन सारे फंक्शन के साथ हमने एक क्विक ओवरव्यू किया। If you have any doubt with any function, directly हम यहाँ से हेल्प पे आके उस फंक्शन का डिटेल्स भी समझ सकते हैं। सो, परेशान नहीं होना है, आप इस फंक्शन के साथ कंफर्टेबल तरीके से काम कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.